क्या आप भी बिहार में राशन कार्ट के लिए अपलाई किये हैं और आपको एस्टेटस चेक करना नहीं आता है कि किस तरीका से एस्टेटस चेक किया आता है कि मेरा जो है सलेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है तो ब्रेस कहां तक पहुंचा है आपको कुछ भी पता नहीं है त मैं आप से सेस करता हूँ कि अभी तक अपने मेरे यूटूब तो आज के वीडियो में मैं만 योपो जटनेल की अगर योडियो मेरा पको यूझा के लिए मैं आपको इस वीडियो में step by step आपको यह बताऊंगा किस तरीका से बिहार में राशन कार्ड के लिए अगर आप एपलाई कर चुके हैं तो उसका एस्टेटस आप कैसे चेक करेंगे अगर आप इस सिच्वेशन में साइबर के पर या दुकान वाले के पास आते हैं वहां पर आपको 100 रुपीश ले लेगा बस यहीं चेक करने के लिए कि आपका जो है राशन कार्ड में क्या प्रग्रेस है उसका एस्टेटस क्या है तो इस वीडियो में आप completely last तक जरूर बनियेगा क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में यह बताया हूँ कि किस तरीका से आ अगर आप बिहार में राशन कार्ड के लिए अपलाई किये हैं और आपको एस्टेटस चेक करना नहीं आता है तो यह वीडियो देखने के बाद आप जो है बहुत हीजी और बहुत ही आसानी से आप खुझ से अपने मुबाल फॉन से लेप्टॉप से कर पाएंगे कि कि किस बिहाराशन कार्ड कार्ड का अस्टेटस चेक करने के लिए आपको ब्रॉजर पर तो आपको यहां पर देख रहे हैं कि कुछ इस तरह से ओपन होके आजागा तो आप यहां से नीचे आए यहां पर देख रहे हैं दिखा हुआ है आजी इसू सिस्टम लिंक तो आपको इस पर कर देना है जैसे इसको की जीए है आपको कुछ इस तरह से ओपन होके होके आएगा यहां पर सब्सेठाघ करने के बाद अबरHola कैंद्स सोच करना देना है नाउन्मंडल का नाम चूच करना तो मैं अपने मंदल को नाम यहां से चूझ कर लेता हूँ, इसके बाद यहां पर आपको RTPS Sankja आपको क्या डालना है, तो जो ही डालना है, RTPS Sankja है, तो आईए हम वो routine, RTPS Sankja को देखें से जान लेते हैं, क्यों हमको आर्टी प्ले संख्याइस मिच्चा टाइपिंग करना है तो आए हम देख लेते हैं उसको कि दो यह तो आपको कुछ इस श्मय से जो आपका सिप दिया होगा तो वह से लिफ में आप देख रहें कि यहां पर यह नंबर देख रहें यहां पर करांण गया हो 유 0001791 तो आपको हिस ताह से ये नमबर दिया हुआ तो ये नमबर आपको मेंगा को जूमिंग करके दखा रहा हूं आप देख रहे हैं कि ये नमबर आपको जो है वहां पर डालना पर गए और आपका जो एस्टेटस है वह आपको बताएगा कि आपका इस्टेटस क्या है तो आये हम यह नंबर वहां फिलब करके चेक कर लाते हैं कि यह मेरे दिसी लिए उसका एस्टेटस क्या है आये हम चेक कर लेते हैं तो हमनों को व्हाली하면서 यहां पर typing कर देना है तो यहां मों व्हाली संव्हारी थे यहां पर ट्पेंग कर दिये हैं कि अकल दो के तो difference हमा वह वाले संखया यहां पर hon दियुकर है इसका ब्लॉघ करतीजकर तो यह साइट बोग में ही होगा इसलिए रिखके आ रहा है अगर आपका ब्लोग से चल जाता है अगर आपका ब्लोग से फोरवर्ड हो याता है ऑफ में तो आपको यहां पे लिखा आएगा कि आपका आफे दिन सफलता पुर्वभ अगरशर कर दिया है मतलब आगे भेज दिया गया है ऐसा कुछ लिख क्या गया तो यह मेरा अभी मैं कल ही इसको आवेदन किया हूँ तो इसलिए कुछ ऐसा यह अपका आगे चल जागा तो आपको यहाँ पर कुछ अगरसर करके लिखा आएगा कि आपका आवेदन सफलता पूर्बग आगरसर कर है मतलब आगे भेज दिया गया है तो कुछ ऐसा लिख के आएगा तो आप बहुत ही आसानी से इसी तरह अपने घर बैठे अपने रासन कार्ट का एस्टेटस चेक कर सकते हैं कि जो हम आवेदन किये हैं तो इसका एस्टेटस क्या है ना तो आपने घर बैठे मवाल से लेफ ही पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए अपने फ्रण के साथ सेयर करिए अगर आपके दिल में कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कॉमेंट बाक्स मुझा के कॉमेंट करके पूस सकते हैं